रोज़ यानी गुलाब खिलने के बाद सिर्फ दो से तीन दिन तक प्लांट में टिका रहता है, उसके बाद ही तुरंत प्लांट से झड़ जाता है। इस fertilizer का इस्तेमाल से जैसे गुलाब में खिलेगी गुच्छे गुच्छे में फूल, आएगी अनगिनत ग्रोथ, साथ में प्लांट को बहुत ही मजबूती ये देता है। फूल खिलने के बाद बहुत ही आसान से प्लांट से झड़ता नहीं है। जो नया ग्रोथ आता है, नया ग्रोथ भी नीचे की तरफ लटकते नहीं है, एकदम मजबूती के साथ नया ग्रोथ आपका प्लांट में आते रहेगा। गुलाब यानी rose plant में अच्छे तरीके से फूल लेने के लिए प्लांट को जैसे हम अंदर से मजबूत बना देते हैं, प्लांट में भी कलियां बनने में, कलियां ओपन होने में, फूलों में कन्वर्ट होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो इस fertilizer को ज़रूर आप इस्तेमाल करना है। इस्तेमाल करने का कंप्लीट प्रोसीड्योर आपके साथ शेयर करूंगी, वीडियो का एंड तक बने रहिएगा। काफ़ी सारा टिप्स जानकारी आपके साथ शेयर करूंगी जो और कोई वीडियो पे आपको नहीं मिलने वाले हैं। आजकल गुलाब के बारे में एक टॉपिक बहुत ही वायरल हो रहे हैं। वो कौन सा टॉपिक है कि गुलाब में जब पांच पत्ता आते हैं और गुलाब में जब सात पत्ता आते हैं उसमें डिफरेंस क्या है। गुलाब में सात पत्ता आए तो उसको आपको कट कर देना है, आपको क्या करना है तो चलिए आपको डिटेल्स दिखाती हूँ। जैसे देखिए इस प्लांट में एकदम ग्राफ्टिंग एरिया का नीचे से एक ब्रांच निकाल के आया था, जो ब्रांच में कंप्लीट देखिए शुरू से ही ये सात पत्ते का है। और हमको जानकारी ये है कि जब भी गुलाब का ग्राफ्टिंग एरिया से नीचे से सात पत्ते वाला कोई ब्रांच निकल के आते हैं जिसमें कांटे होते हैं, हमको तुरंत उसको काट कर देना है, क्योंकि वो सकर ब्रांच है, वो जंगली ब्रांच है, उसमें फूल नहीं खिलता है। हमारा प्लांट में जितना fertilizer खाना हम देते हैं वो सक कर लेते हैं और हमारा मेन प्लांट खराब हो जाता है। तो हमेशा आपको ऐसा नहीं करना है। ब्रांच कट करने से पहले अच्छे तरीके से आप ये चीज़ को समझ लीजिए। देखिए आपको डिटेल्स दिखा रही हूँ, आपको और कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। देखिए शुरुआत करती हूँ इस प्लांट से। इसका ग्राफ्टिंग एरिया का नीचे से ये जो ब्रांच आप देख रहे हो, ब्रांच शुरू ही हुआ है सात पत्ते से। ऊपर तक आपको दिखाने जाऊँ तो देखिए अब इसमें गुच्छे गुच्छे में कलियां बन गए हैं। तो सात पत्ता देख के मेरे को इसको काट करना है, नहीं करना है। सात पत्ते के साथ साथ हमको देखना है इस ब्रांच में कांटा है क्या, क्योंकि जो जंगली ब्रांच होता है उसमें बहुत सारा कांटे भी होता है। तो मैंने देखा इसमें सिर्फ सात पत्ते हैं, इसमें कोई कांटा नहीं है, तो मैंने इसको रहने दिया। उसके बाद इसका जो मदर प्लांट है उसको मैंने अच्छा से देखा तो देखा मैंने इसमें भी कोई कांटा नहीं है, यानी मदर प्लांट में भी कोई कांटा नहीं है। और सात पत्ते के बात करूँ तो मदर प्लांट में भी देखिए यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ, इसमें भी सात पत्ता है।
इसका आईडी है मिडनाइट ब्लू और इस प्लांट का नेचर ही ऐसे है कि प्लांट में कांटा नहीं रहेगा और सात पत्ता आते रहेगा। जब प्लांट को आप अच्छा से खाना देते हो तो सात पत्ता आ ही जाता है और जैसे बड़े बड़े साइज़ का हाइब्रिड ट्री रोज़ होता है, उसमें तो आपको सात पत्ता दिखाई देगा ही देगा। आपको दिखाऊँगी इसी वीडियो में। तो गुलाब का प्लांट में सात पत्ता देख के आपको काटना नहीं है। आपको और एक प्लांट दिखाती हूँ, जिस प्लांट का हर पत्ता सात पत्ता ही है। बहुत ही बढ़िया प्लांट का ग्रोथ चल रहा है। देखिए मैं इस प्लांट का बात कर रही हूँ, कितना बढ़िया लीव्स देखिए। और लीव्स का काउंट करने जाएंगे आप तो देखेंगे ये लीव्स सात पत्ता का ही होता है। देखिए कितना सात पत्ता वाला लीव्स है, कितना अच्छा हेल्दी ग्रोथ है। और इसका ब्रांच दिखाऊँ तो देखिए कलियाँ भी बन रहे हैं। तो गुलाब का प्लांट में सात पत्ते में कलियां नहीं बनता है तो ये गलत है। सात पत्ते में बहुत ही अच्छा हेल्दी गुलाब खिलता है और प्लांट का नेचर ही जब कोई कोई प्लांट का सात पत्ते का होता है, देखिए हर कोई प्लांट आपको दिखा रही हूँ। ये मेरा हाइब्रिड टी रोज़ है, इसमें बहुत ही बड़े बड़े फूल खिलता है। और एक प्लांट आपको अच्छा से दिखाती हूँ। देखिए जो बीच का प्लांट है मैं इसको निकाल लेती हूँ और आपको अच्छा से दिखाती हूँ, तो आपको ये जो आइडिया है सात पत्ता और पांच पत्ते का एकदम क्लियर हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस प्लांट को एकदम नीचे का पोर्शन आप अच्छा से देखिए, इसमें तीन ब्रांच निकाल के आ रहे हैं। तीन ब्रांच में देखिए ये जो पहला ब्रांच है इसमें देखिए सात पत्ता भी है और इसमें कांटे भी है बहुत ज़्यादा मात्रा में। एकदम जैसे जंगली ब्रांच होता है, साकर ब्रांच होता है, ग्राफ्टिंग एरिया का नीचे से जो हाइब्रिड रोज होता है उसके साथ होता है सेम टाइप का। बाजू में देखिए ये जो ब्रांच है इसमें सात पत्ता भी है, इसमें कांटा भी है। देखिए इसमें भी बहुत सारा कांटा है। और ये जो ब्रांच है बहुत ही हेल्दी ब्रांच है, एकदम से ग्राफ्टिंग एरिया का थोड़ा सा नीचे से ये निकल के आ रहे हैं, जहाँ से अच्छा हेल्दी बेसिल सूट निकाल के आते हैं। और इसमें देखिए ये जो ब्रांच आपको दिखा रही हूँ ये मदर प्लांट का ब्रांच है। देखिए ऊपर के तरफ ये ब्रांच है, इस ब्रांच आप देखिए बहुत सारा कांटा है और इसमें सात पत्ता भी है। इसके मतलब यही है कि इस rose plant का जो मदर प्लांट है इसका नेचर है, इसमें सात पत्ता भी रहेगा और बहुत सारा कांटा भी रहेगा। देखिए कितना सारा कांटे है, लग रहा है ये भी जंगली ब्रांच है, पर ये देखिए ऊपर के तरफ ब्रांच है ये और बहुत ही हेल्दी ब्रांच है। तो जब भी आप जंगली ब्रांच समझ के कोई ब्रांच को कट करेंगे, हटाने जाएंगे, आपको एक बार अच्छा से चेक कर लेना है। उस प्लांट का मदर प्लांट को आपको चेक करना है कि मदर प्लांट में जो जिस तरीके से लीव्स निकाल के आ रहे हैं, प्लांट में जिस तरीके से जो कांटे का स्ट्रक्चर है सेम तरीके से तो नहीं है। देखिए जो हेल्दी ब्रांच है, देखिए कितना ग्राफ्टिंग एरिया से निकाल के आ रहे हैं।
और प्लांट को थोड़ा सा घुमा के आपको दिखाऊंगी। तो देखिए पहला जो दो ब्रांच आपको दिखाई वो थोड़ा सा ग्राफ्टिंग एरिया का नीचे से, मिट्टी के नीचे से निकाल के आ रहे हैं। इसके मतलब ये है जंगली ब्रांच, तो इसको हमको तुरंत हटा देना है। देखिए मिट्टी का नीचे से निकाल के आ रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो जंगली ब्रांच होता है, मैं देखिए इसको अलग कर रही हूँ। देखिए अलग करके आपको दिखा रही हूँ मिट्टी के नीचे से। तो ये है जंगली ब्रांच और साइड में जो सेम कैरेक्टर का ब्रांच निकल के आ रहे हैं, ये हेल्दी ब्रांच है, बेसल सूट है, इसको हमको निकालना नहीं है। देखिए इस तरह आपको कट करके हटा देना है, बहुत ही सख्त है ये। तो देखिए मैंने लास्ट में इसको कट करके हटा दिया है। तो I hope friends, ये जो सात पत्ता है, पांच पत्ता है, काटा है नहीं है, आपको करना क्या है, किस तरह आपको डिसाइड करना है कि ये जंगली ब्रांच है कि ये हेल्दी ब्रांच है, तो आप इस बातों को समझ गए होंगे। तीन तीन प्लांट आपके साथ शेयर कर लिया है, सबका तीनों का ही अलग-अलग कैरेक्टर है। और ये देखिए rose plant नीचे से टूट गया था, काफ़ी दिन हो गए हैं, तो मैं रस्सी से बांध दिया था। साइड में एक छोटा सा लोहे का स्टिक भी लगा दिया था। तो ये जो ब्रांच टूट गए हैं या भी जुड़ गए हैं, पर मैं इसको निकालूंगी नहीं, यहाँ पे ऐसे रहने दूंगी। आपका गुलाब का प्लांट में जब ब्लाइंड सूट आना चालू हो जाता है उस टाइम कौन सा fertilizer आपको rose plant में देना है, लास्ट वीडियो में आपके साथ शेयर किया था, उसी का ही रिजल्ट देखिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस पोर्शन में देखिए ये जो ऊपर का छोटा सा ब्रांच आप देख रहे हो, देखिए ये नया है, जस्ट चार पाँच दिन हुआ है। इसमें देखिए कलियां भी बन गए हैं। यहाँ पे भी देखिए और एक छोटा सा ब्रांच आपको दिखा रही हूँ, नया ब्रांच। इसका जस्ट नीचे का पत्ते देखिए, पत्ते कितना डेवलप्ड हो गए हैं, यानी नीचे का पत्ता कितना मैच्योर है, पर ऊपर का छोटा सा ग्रोथ मेरा ये इसमें ब्लाइंड सूट आ गए थे। जैसे मैंने इस fertilizer का इस्तेमाल किया है, मेरा प्लांट में कलियां भी बनना शुरू हो गए हैं, ब्लाइंड सूट से कलियां बनना शुरू हो गए हैं। और एक प्लांट देखिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इसमें भी देखिए यहाँ तक ब्लाइंड सूट हो गए थे। यहाँ पे छोटा सा जो ब्रांच आप देख रहे हो, नया ग्रोथ आप देख ही रहे हो, तीन से चार दिन का होगा इसका एज। और इसका नीचे का लीव्स देखिए कितना बड़े बड़े हैं, यानी नीचे का ये लीव्स बहुत ही मैच्योर है। ब्लाइंड सूट यहाँ पे भी आ गए थे, तो यहाँ पे भी कलियाँ खिलना स्टार्ट हो गए हैं। तो लास्ट वीडियो में जो fertilizer मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, मेंशन कर दूंगी, आप ज़रूर इस्तेमाल करिए। आपका rose plant पे अगर ब्लाइंड सूट आ रहे हैं तो यहाँ पे एक बात आपको चेक करना है कि ब्लाइंड सूट आ चुका है, कितना दिन हो गए हैं, एक महीना पुराना, डेढ़ महीना पुराना, तो इसमें आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें काम करने में fertilizer. पर आपका इस जगह पे यानी rose plant में जो ब्लाइंड सूट आए हैं पंद्रह से बीस दिन हुआ है, यानी बहुत ही नया है, तो इसमें आपका इस fertilizer को इस्तेमाल करिए, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट यानी इस जगह से फूल खिलना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे मेरे प्लांट में आपको दिखाई। गुलाब यानी rose plant के बारे में तीसरा और एक पॉइंट इस मंथ यानी मार्च महीना, अप्रैल महीना आपको बहुत ही सुनने में आएगा। वो क्या है? बर्ड कटिंग, यानी बर्ड्स को, कलिया को आपको कट कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने बालकोनी में गुलाब को उगा रही हूँ, बहुत ही अच्छा से आप देख ही रहे हो कितना गुच्छे गुच्छे में कलियां बन रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको एक एक गुलाब को अच्छा से दिखाऊंगी, जिसमें दिखाऊंगी कि कितना बढ़िया तरीके से मेरा प्लांट में कलियां ही कलियां बनते जा रहे हैं। तो देखिए अब मेरा ये कलिया को मैं कट करूं तो आप कहेंगे बालकोनी में गार्डन में जितना गुलाब खिलेगा उतना ही हमारे लिए, जो हम होम gardening करते हैं उनके लिए बहुत ही बढ़िया रहता है, उनके लिए इनफ रहता है। मेरा बालकोनी में पंद्रह बीस गुलाब खिले एक एक प्लांट में तो मेरे लिए वो काफ़ी है। तो इस तरीके से बार्ड मेरे को नहीं काटना है, मैं कभी बार्ड कटिंग नहीं करती हूँ। और मेरा प्लांट में ग्रोथ आप देखिए, प्लांट में अच्छे से आप खाना देंगे, प्लांट को अच्छे से केयर करेंगे। और आप मेरा वीडियो को फॉलो करते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि गुलाब का प्लांट का कलिया यानी बार्स आप काट मत करिए। प्लांट अपना खुशी से जितना कलिया दे रहे हैं उसको आप एंजॉय करिए, फूल को एंजॉय करिए। बालकोनी में खास करके आप जब गुलाब उगाएंगे, गुलाब जितना खिलता है उतना ही काफ़ी रहता है। जब आप कोई प्रोफेशनल तरीके से गुलाब को जैसे शो में भेजते हो उस टाइम उन्होंने क्या करते हैं, पूरे साल गुलाब में कोई फूल नहीं लेता है, हर टाइम बर्ड को कटिंग करते रहते हैं। और जब उनका जब विंटर का टाइम पे शो का टाइम आता है उस टाइम गुलाब को flowering के लिए रेडी करते हैं। पर जब हम होम gardening करते हैं, मैं आपको बताऊंगी कि आप गुलाब का बर्ड मत कटिंग करिए। गर्मी के टाइम पे फूल छोटे-छोटे खिलेगा पर आपका बालकोनी कलरफुल रहेगा। विंटर और विंटर के बाद जिस तरह मेरा गुलाब में देखिए फूल खिल रहे हैं, मई मंथ तक मेरा गुलाब में इस तरीके से फूल खिलते ही रहेगा। और प्लांट को सही टाइम पे सही fertilizer यानी खाना देंगे, insecticide का इस्तेमाल करेंगे तो प्लांट आपका हेल्दी रहेगा। इसके लिए बर्ड कटिंग का ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको कटिंग करना है, जो फूल खिल के झड़ गए हैं उसको आपको कट कर देना है। प्लांट में कोई पत्ता यानी लीव्स खराब देखे आप, उसको आपको कट कर देना है। और कोई ब्रांच सूखते आ रहे हैं उसको आपको कट कर देना है। इस तीनों चीज़ के अलावा आपको प्लांट में और कोई कटिंग नहीं करना है। और जैसे मार्च मंथ ख़त्म हो जाएगा, अप्रैल मई में आपको कोई प्रूनिंग भी नहीं करना है, हार्ड प्रूनिंग भी नहीं करना है। पूरे साल ही गुलाब में आप छोटा-छोटा सॉफ्ट प्रूनिंग कर सकते हो, पर हार्ड प्रूनिंग आपको बिल्कुल नहीं करना है।
तो इस वीडियो में तीन पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर कर दिया फ्रेंड। जब भी आपका प्लांट में सात पत्ता आना शुरू हो जाए, आप मदर प्लांट को अच्छे से चेक करते रहिए, उसके बाद ही उसके साथ काम करते रहिएगा। प्लांट में ब्लाइंड सूट आए तो प्लांट को अच्छे से धूप में रखिए और पोटेशियम बेस्ड fertilizer आप इस्तेमाल करते जाइए, तो ब्लाइंड सूट से भी आपका प्लांट में कलियाँ बनना स्टार्ट हो जाएगा। और लास्ट में बर्ड कटिंग आपको नहीं करना है, आपको गुलाब को एंजॉय करना है। बहुत मेहनत करके गुलाब में कलियाँ बनता है, बर्ड्स बनता है, तो उसको आपको एंजॉय करना है, उसको कट करके गुलाब नहीं रखना है। और मेरा वीडियो को आप फॉलो करते जाइए, आपका गार्डन में बहुत ही बढ़िया गुलाब खिलते रहेगा। सबसे पहले देखिए हमको लेना है epsom salt. इस तरीके से मेरा अब थोड़ा कम पड़ गए, पर जितना है मेरे पास उतना ही मैं fertilizer रेडी करने के लिए epsom salt का इस्तेमाल कर रही हूँ। पहले आपको लेना है epsom salt. एक लीटर पानी में आप बनाएंगे तो आपको एक लीटर पानी में लेना है एक स्पून epsom salt. उसके बाद देखिए मैंने ले रही हूँ humic acid. Humic acid आपको कितना लेना है, एक लीटर पानी के लिए आपको लेना है आधा टीस्पून। आधा टीस्पून आपको एक लीटर पानी के लिए लेना है humic acid. मैं अपने हिसाब से बना रही हूँ, मैंने यहाँ पे दस लीटर पानी ले रखी हूँ, तो मैं अपने हिसाब से बना रही हूँ और साथ साथ में आपको बोलते जा रही हूँ कि आपको कितना नाप लेना है। और सारा जो प्रोडक्ट मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप चाहो तो वहाँ से बाय कर सकते हो। उसके बाद मैं इस्तेमाल कर रही हूँ ये है multi micro nutrient Agromin Max Aries company का। मैं इसमें कितना लूँगी नाप, मैं यहाँ पे अपने हिसाब से ले रही हूँ। आपको लेना है एक लीटर पानी के लिए आधा टीस्पून। लास्ट वीडियो में यहाँ पे एक कमेंट आया था कि मैंने यहाँ पे सी वीड्स का इस्तेमाल कर सकती हूँ क्या माइक्रो न्यूट्रिएंट के लिए। आप तो सी वीड्स का इस्तेमाल कर ही सकते हो, पर अलग से जो माइक्रो न्यूट्रिएंट डेडिकेटेड रहता है, यानी सिर्फ माइक्रो न्यूट्रिएंट ही इसमें है, तो उसका भी हमको इस्तेमाल करना है। इसमें देखिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ ये balance fertilizer, chemical based fertilizer ninety ninety ninety. आप इसमें ट्वेंटी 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 भी इस्तेमाल कर सकते हो, आपके पास जो बैलेंस फूड है आप इस्तेमाल कर सकते हो। आपको कितना लेना है, एक लीटर पानी के लिए आपको लेना है आधा टीस्पून। मैं आपको जो नाप बता रही हूँ उसको ही आपको इस्तेमाल करना है। गुलाब का प्लांट में हम केमिकल fertilizer देने में थोड़ा हेजिटेट करते हैं, पर आपको देना ही है फ्रेंड्स, थोड़ा सा क्वांटिटी पे आपको देना है। गुलाब में इस तरीके से आपको ग्रोथ लेना है तो जिसको जो खाना चाहिए होता है उसको अकॉर्डिंग हम उसको खाना देंगे, fertilizer देंगे तो ग्रोथ तो रहेगा ही, साथ में फूल कलियाँ फ्रूटिंग बहुत ही बढ़िया रहता है। मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है microryza. गुलाब का रूट्स इसमें हेल्दी रहता है और गुलाब का मिट्टी पे ज़्यादा से ज़्यादा गुड बैक्टीरिया ऐड होते जाता है।
लास्ट में मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ ये ताकत fertilizer, बहुत ही अच्छा से शेक करके हमको लेना है। ताकत fertilizer पहले भी आपके साथ शेयर किया है, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट, बहुत ही बढ़िया बेनिफिट आपको रोज़ में मिलता है। आप अभी तक इस्तेमाल नहीं किए हो फ्रेंड्स तो ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए। एक बार दो बार इस्तेमाल करने के बाद ही आपको रिज़ल्ट पता चलेगा। और ये बहुत ही गाढ़ा होता है, इसको निकाल के आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से ये बहुत ही गाढ़ा होता है। कितना लेना है, एक लीटर पानी के लिए आपको लेना है एक टीस्पून। तो जो नाप आपको बता रही हूँ एक लीटर पानी के हिसाब से, तो उसको आप ज़रूर फॉलो करिए। और इस fertilizer पे मैंने ऑर्गेनिक भी मिलाई और केमिकल भी मिलाई। तो केमिकल fertilizer के बारे में आपको कोई डाउट होना नहीं चाहिए। आपको केमिकल fertilizer थोड़ा-थोड़ा मात्रा में इस्तेमाल करते जाना है। मैं सिर्फ मंथ में दो बार इस्तेमाल करती हूँ केमिकल fertilizer को, और बाकी टाइम मैं ऑर्गेनिक fertilizer plant में देते रहती हूँ। और जो मैं प्लांट में देती हूँ आपके साथ शेयर करते रहती हूँ। और जितना प्रोडक्ट हम गुलाब यानी rose plant में इस्तेमाल करते हैं, सिर्फ एक ही बार आपको थोड़ा सा बजट देना है, उसके बाद ही जो प्रोडक्ट आप ले रहे हो काफ़ी दिन तक चलता है। ऐसे नहीं कि एक बार में ख़त्म हो जाता है। तो देखिए ये ताकत fertilizer बहुत ही ज़्यादा घना है। इस तरीके से आपको पानी में अच्छे से हिला हिला के इस fertilizer को पानी के साथ डाइल्यूट कर लेना है। तो सारा fertilizer हमने पानी में मिला दिया। आज का वीडियो में जो fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ, आप प्लांट में ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए। हफ्ता में आप एक बार भी करेंगे तो प्लांट में बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से ग्रोथ आना चालू हो जाएगा। प्लांट में फोटोसिंथेसिस अच्छे से हो पाएगा, यानी प्लांट अच्छे से खाना बना पाएगा, जिसके कारण में लीव्स आप देखेंगे प्लांट का लीव्स बहुत ही हेल्दी बना रहेगा। और जो कलियां बनना स्टार्ट हो गए हैं उसका भी ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो बहुत तेज़ी से कलियां आप मैच्योर करना शुरू कर देते हैं, उसमें कोई ग्रोथ नहीं होता है, तो उसमें भी आप देखेंगे बहुत ही अच्छे से कलियां डेवलप्ड हो रहे हैं। इस fertilizer मिक्स को बनाने के बाद आपको पाँच से दस मिनट तक वेट करना है, उसके बाद ही प्लांट में अप्लाई करना है। और जब प्लांट में आपको अप्लाई करना है, बहुत ही अच्छे से आपको इस fertilizer को शेक कर लेना है, यानी ऊपर नीचे कर लेना है। इससे ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन प्लांट में आ जाएगा, fertilizer में आ जाएगा और जो प्लांट का रूट में बहुत ही हेल्दी ग्रोथ कराएगा। इस fertilizer के साथ साथ लास्ट वीडियो जो आपके साथ शेयर किया था, बनाना पील, हल्दी का पाउडर, लकड़ी का राख को मिला के जो fertilizer हमने रेडी कर दिया था, उसको भी आपको ज़रूर इस्तेमाल करना है। ब्रांच में एक भी आपका ब्लाइंड सूट आना नहीं चाहिए, यानी ब्लाइंड सूट बोले तो जहाँ से प्लांट का कलियाँ बनता है उस जगह को लॉक हो जाता है, उस जगह पे कोई बर्ड्स यानी उस जगह पे जो हार्मोन होता है वो भी लॉक हो जाता है। तो अब जो लास्ट fertilizer आपके साथ शेयर किया है, आप ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए। आपका प्लांट में बहुत ही कम टाइम पे प्रॉब्लम आना शुरू हो गए तो उस प्रॉब्लम यानी बहुत ही जल्दी उस जगह पे कलियाँ यानी बर्ड्स बनना शुरू हो जाएगा और आपका गुलाब में ब्लाइंड सूट बहुत ही पुराना है तो धीरे-धीरे आप देखेंगे उस जगह भी एक्टिव होते जा रहे हैं और न्यू न्यू कलियाँ भी धीरे-धीरे आते ही रहेगा। इस fertilizer को आपको कब कब प्लांट में देना है, सितंबर मंथ से शुरू करके इस fertilizer को आपको अप्रैल मंथ तक ही प्लांट में देना है। उसके बाद इस fertilizer को और इस्तेमाल नहीं करना है। फिर आपको सितंबर मंथ का शुरुआत से इस fertilizer को रिपीट कर लेना है। नेक्स्ट कौन सा fertilizer आपको गुलाब का प्लांट में देना है, मंथ वाइज आपके साथ शेयर करते रहती हूँ, आपको उसी को ही फॉलो करना है। तो इस वीडियो पे कोई कंफ्यूजन है तो आप ज़रूर मेरे को पूछ सकते हो। इस वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करा करिए। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो मेरा चैनल को भी प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करा करिए। इस तरीके से fertilizer देते रहना है और उसके साथ और एक काम आपको rose plant में करना है, दोनों टाइम आपको करना है। गर्मी का टाइम पे जब टेम्परेचर हाई होते जाएगा, ठंडा पानी का स्प्रे आपको rose plant में करना है। सुबह शाम दोनों टाइम आपको करना है, साथ में करते रहना है। insecticide का इस्तेमाल, फंगिसाइड का इस्तेमाल। अप्रैल मंथ के बाद ही हमारा गुलाब में ज़्यादा से ज़्यादा कीड़ा मकोड़ा लगना स्टार्ट हो जाएगा, तो पानी का स्प्रे करते रहना है, इससे कीड़ा मकोड़ा कम लगेगा गुलाब का प्लांट में। गुलाब एकदम पूरा दिन हाइड्रेट रहेगा, गुलाब सूख जाते हैं, ये प्रॉब्लम हमारा प्लांट में नहीं आएगा। इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं हमारा नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching, happy gardening.